आपके बिस्तर में भी खटमल हो गया है, घर में खटमल ने पूरी तरीके से आतंक मचाया हुआ है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे घरेलू तरीकों की जिससे आपके घर के सारे खटमल एक ही बार में जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम बताते हैं आपको पहला तरीका, जिसमें आपको इस्तेमाल करना है नीम का। जी हाँ, नीम की पत्तियों को अच्छी मात्रा में लेकर उसे 10 से 15 मिनट तक उबालना है और फिर इसे पानी से पूरे घर में पोछा लगाना है। इससे खटमल जो है दूर भाग जाएंगे। इसके अलावा घर में मक्खी मच्छर हैं तो वो भी इससे दूर भाग जाते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, नीम की पत्तियों को जो आपने उबाला है उसको स्प्रे बोतल में भर लीजिए। घर के जितने भी कोने हैं, जितनी भी दरारें हैं, उसमें आप उसे स्प्रे कर दीजिए। इससे घर में छुपे हुए खटमल मर जाएंगे। तो दूसरा तरीका है जिसमें इस्तेमाल करना है आपको टी ट्री ऑयल का। खटमल कोई भी तेज़ खुशबू को बर्दाश्त नहीं कर पाता है, ऐसे में टी ट्री ऑयल एक बहुत ही अच्छा तरीका है। आपको क्या करना है, 1 से 2 चम्मच टी ट्री ऑयल को 250 एम एल पानी में मिलाकर इसे डाइल्यूट कर लेना है और उसके बाद बॉटल में भरकर स्प्रे करना है। जहाँ पर भी जो है खटमल आपको दिखते हैं, पर्दे, बिस्तर और जहाँ पर भी दरार है तो वहाँ पर आपको इसको स्प्रे कर देना है। आप देखोगे कि खटमल जो है निकल निकल के खुद ही मर जाएंगे। तो तीसरा तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है लेवेंडर ऑयल का। तो लेवेंडर ऑयल जो है उसको भी आपको क्या करना है, पानी के साथ मिलाकर स्प्रे बनाना है और उसके बाद जो है आपको उसको भी उसी तरीके से स्प्रे कर देना है। तो चौथा तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल कर सकते हैं लौंग का। तेज़ खुशबू जैसा कि आपको पता है खटमल को बिल्कुल पसंद नहीं है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, लौंग की एक पोटली बनाकर अपनी अलमारी या फिर बिस्तर पर रख दीजिए और इसके साथ कपूर और लौंग का धुआं भी करें। ऐसा करने से खटमल जो आपके घर में हैं वो मर जाएंगे और नए खटमल आएंगे नहीं। इससे आपको काफ़ी हद तक मुक्ति मिल जाएगी। तो आखिरी तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है प्याज का। प्याज का रस जो है बहुत ही ज़्यादा तेज़ होता है। इसका रस जो है बहुत ही उपयोगी चीज़ है जिससे आप खटमल को भगा सकते हैं। प्याज को पीस लीजिए या फिर कद्दूकस करके इसका रस निचोड़ लीजिए और उसके बाद स्प्रे बोतल में भर लीजिए। जहाँ पर भी खटमल आता है वहाँ पर इसको स्प्रे कर दीजिए। प्याज के रस को जो है बिस्तर के आसपास आपको रखना नहीं है, नहीं तो आपका बिस्तर प्याज की तरह महकने लगेगा। आप जो है इसको स्प्रे करके आप जो है अपने बिस्तर उस टाइम पे हटा लीजिए और उसके बाद जो है आप देखोगे कि ये कारगर बहुत ज़्यादा साबित होने वाला है। तो आप जो है कोई भी तरीका इसमें से इस्तेमाल करके खटमल को भगा सकते हैं।